नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। भारतीय ज्योतिष में सूर्य संसार की आत्मा है। सूर्य का गोचर कर्क राशि में होने जा रहा है। 16 जुलाई 2022 को सूर्य कर्क राशि में प्रवेश करेंगे। सूर्यदेव सेहत, प्रसिद्धि, प्रतिष्ठा, सरकारी नौकरी, मान सम्मान, सफलता, उच्च पद के कारक ग्रह हैं। 16 जुलाई 2022 की रात लगभग दस बज के पचास मिनट से सूर्य कर्क राशि में 17 अगस्त तक रहेंगे। आप पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या उपाय करना है, ये सब मैं आपको बताऊंगा। सूर्य पिता है, अनुशासन है, आत्मा है। चंद्रमा माँ है, दया है, करुणा है। सूर्य कर्क में जा रहे हैं तो हम कह सकते हैं पिता माँ के घर जा रहे हैं, मतलब पिता माँ के घर जा रहे हैं। जिसकी भी सूर्य चंद्रमा शनि की दशा महादशा चल रही है उन पर इसका विशेष प्रभाव पड़ेगा इस गोचर का। सूर्य आग है, कर्क राशि जल है। जब भी सूर्य कर्क में जाते हैं तो बारिश आती है, यानी सावन का महीना आता है। सूर्य आग है और पानी बारिश है, बूंद, यानी जब धरती पर देखते हैं ना कितनी गर्मी होती है तो आग होती है, तो पानी टपकता है तो आग खत्म हो जाती है। सूर्य शिव है तो चंद्रमा पार्वती है। सूर्य स्वराशि अभिलाषी है। कैसे स्वराशि अभिलाषी का मतलब समझते हैं? सूर्य अभी कर्क राशि में, कर्क राशि के बाद उनकी अपनी राशि आएगी सिंह राशि, यानी वो अपनी राशि की तरफ बढ़ रहे हैं। जब भी सूर्य स्वराशि अपनी राशि की तरफ बढ़ते हैं, स्वराशि अभिलाषी होते हैं, तो बहुत अच्छे हो जाते हैं। सूर्य के ऊपर शनि की सातवीं दृष्टि भी होगी इस गोचर काल पे। शनि सूर्य मित्र नहीं है तो सामाजिक क्रांति होगी, सरकार में अदला बदली होगी, आपके दैनिक जीवन में काफी उथल-पुथल हो सकती है, घमासान रहेगा, लेकिन गुरु की शुभ दृष्टि होने के कारण सब कुछ कंट्रोल में रहेगा। चार सोमवार सावन के आएंगे। सावन के महीने में नागपंचमी आएगी, शिवरात्रि आएगी, मासिक शिवरात्रि आएगी। तो अगर आपको इस गोचर काल के शुभ प्रभाव लेने हैं तो काल भैरव की उपासना करें, हनुमान उपासना करें, शिव उपासना करें। हर सोमवार चार, चार सोमवार का व्रत रखें, माँ पार्वती की पूजा करें। और वैसे भी माँ पार्वती और शिव जी सावन के महीने में धरती पर होते हैं और नारायण और लक्ष्मी दोनों ही धरती पर होंगे, तो इनकी उपासना से सूर्य के अशुभ प्रभाव समाप्त होंगे और ये गोचर आपके लिए लाभकारी हो जाएगा।
यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित है। अगर आपको लगता है कि आपको ये बातें समझ में आ रही हैं और तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, Facebook और Instagram पर भी हमें फॉलो करें और घंटी वाले बटन को भी दबा दें। तो सिंह राशि वालों के लिए देखिए, आपकी राशि के स्वामी हैं सूर्य और कर्क के बाद सिंह में जाएंगे तो आपकी राशि के लिए सूर्य लग्न के स्वामी हैं और इस समय में वर्तमान में बारहवें भाव में चले जाएंगे। और बारहवें भाव में गोचर जब भी कोई ग्रह करता है तो थोड़ा अच्छा प्रभाव नहीं देता है। तो बारहवां भाव हानि का है, विदेश यात्रा का भी है। विदेश जाने की तैयारी में जो लोग लगे हैं, सरकार में पैसे फॉर्म लगा रखा है, पीआर अप्लाई कर रखी है, कोई फॉर्म भर रखा है, तो वहां पे आपको लाभ मिल जाएगा। चाहे पढ़ाई के लिए जा रहे हो, चाहे नौकरी के लिए, चाहे शादी के लिए, चाहे किसी और चीज़ के लिए। कोई एमएनसी कंपनी में जॉब लग सकती है, व्यापार विदेश से जुड़ा है तो अच्छा चल सकता है, कामयाबी और मुनाफा बढ़ेगा। आपके राज आपको गुप्त रखने होंगे, वक्त से पहले किसी को कुछ भी ना बताएं, ढिंढोरा ना पीटे कि मैं ये और मैं वो। मेहनत कड़ी करनी होगी तभी पहचान प्राप्त होगी। शत्रु आपको जो है ना, ना चाहते हुए भी आपको आपके खिलाफ साजिश रचेगा। आप कुछ नहीं करेंगे लेकिन शत्रु आपको छोड़ेगा नहीं, तो उससे बच के रहना है। और दूसरों की गलतियों का आरोप आपके ऊपर ना लगे, इस बात का ध्यान रखिएगा। और जो भी अगर आप सरकारी कर्मचारी हैं, प्राइवेट कर्मचारी हैं, तो नंबर दो वाले काम मत करिएगा, फंस जाएंगे। शत्रु इंतजार में होगा कि आप कुछ ऐसी गलती करें जिससे वो आप पे आरोप लगाए। आपकी इमेज बिगाड़ने के लिए शत्रु साजिश रचेगा। आपके पास काम की कोई कमी नहीं होगी, बस काम थोड़ा अटक अटक के होगा, रुक रुक कर होगा। यात्राएं होंगी लेकिन अच्छी नहीं होंगी, फायदेमंद नहीं होंगी। कीमती सामान सही तरीके से रखें, जरूरी कागजात सही तरीके से रखें, सेहत पर लापरवाही नहीं चलेगी। जो भी लोग विदेश जाने के लिए तैयार हैं उनके लिए अच्छा वक्त है। जो लोग विदेश जाकर काम करना चाहते हैं उनके लिए भी बढ़िया वक्त है। नौकरी में मन चाहा ट्रांसफर नहीं होगा, आपको थोड़ा सावधान रहना होगा, शुद्ध शाकाहारी भोजन करना होगा और वीडियो की शुरुआत में बताए गए उपायों को करें। और अगर सूर्य खराब है जन्म कुंडली में और कहीं आपको लग रहा है कि आपको मन मुताबिक चीज़ें नहीं होने वाली हैं, कोई भनक लग गई है, तो तुरंत फोन मिलाएं, अपनी जन्म कुंडली की जांच कराएं और सुरक्षित हो जाए। मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको सूर्य को मजबूत करना है, कैसे आपको तरक्की पानी है। नमस्कार।